हेलो दोस्तों, राम राम, नमस्ते, प्रणाम। आप लोग का स्वागत है हमारे एक और न्यू वीडियो में। तो आप सब कैसे हैं दोस्तों? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे और सब कोई अपने अपने ज़िंदगी में व्यस्त होंगे। तो ये ब्लॉग हम सुबह से स्टार्ट कर रहे हैं, जो कि टाइम हो रहा था 9 बज रहा था और 9 8:30 हो रहा था और मेरी लाडो का स्कूल भी जाने का टाइम हो गया था। और मैं जल्दी जल्दी नहा के आके मैं मतलब कुछ की नहीं, भगवान वगैरह का साफ़ सफाई नहीं की नहीं, तो पहले नहा के मैं आके भगवान जी का मैं सफाई वगैरह, वहाँ का फूल बर्तन तो रात में ही हटा देते हैं, फिर भी जो भी होता है मैं करती हूँ। लेकिन फर्स्ट में आज लाडो को रखे, क्योंकि 8:40 हो गया था और 8:50 में मेरी लाडो को निकलना था स्कूल, क्योंकि 9 बज जाता है ना तो प्रिंसिपल नहीं 9 बजे तक तो ले लेती है, लेकिन 9:05 होगा तो अंदर नहीं ले पाती है स्कूल में, गुस्सा करती है। तो इसलिए मैं बोली कि पहले उस काम को बाद में करेंगे, पहले लाडो को करते हैं। तो मैं लाडो को जल्दी जल्दी तैयारी कर दी थी। और ये तो बाल बनवाने में भी ड्रामा करती है। और देखिए अपना इसका तो कभी भी डांस ही रहता है। और इसको मैं तैयारी कर दी थी, झाड़ू पोछा करते करते मैं उसको खाना भी दे देती हूँ कि तुम अपना नाश्ता कर लो, क्योंकि उसको मतलब खिलाने की ज़रूरत नहीं पड़ता है, उसको दे देने पे ना वो अपना नाश्ता आराम से कर लेती है और टीवी देखे या मोबाइल देख के अपना आराम से खा लेती है। नहीं तो ऐसे स्कूल भी जाओ और रेडी करो ना तो नहीं हो पाता है, इसलिए पहले हमको देना पड़ता है। तो चलिए आप लोग ऐसे ही ब्लॉग पे बने रहिए, मैं लाडो को करती हूँ रेडी। और देखिए इसको डांस देख लीजिए आप लोग कैसे कैसे, मतलब हर टाइम इसको शांति से नहीं रहेगी, अपना डांस में लगे रहती है। और चलिए दोस्तों मैं ब्लॉग को करती हूँ कंटिन्यू, क्योंकि मैं लग गई थी अब उधर बर्तन वगैरह धोने के लिए। और लाडो के पापा वो बोली कि आज हम आप ही के साथ जाएंगे, तो लाडो के पापा ने क्रीम वगैरह, हम तो पाउडर लगा दिए, लेकिन वो जूता मोजा उसको पहनाने के लिए लेके आए और बोली पापा कि आप ही को चलना पड़ेगा, हम ये दूसरे के साथ हम नहीं जाएंगे। अधिकतर ये दूसरे के साथ जाती ही नहीं है, हम जाएंगे नहीं तो लाडो के पापा जाएंगे, वही ज़्यादा लेके जाते हैं, क्योंकि हमारा काम ख़त्म नहीं हो पाता है उस टाइम में। कभी कभार ख़त्म हो जाता है तभी मैं लेके जाती हूँ, नहीं तो अधिकतर वही लेके जाते हैं। और चलिए दोस्तों, तो मैं वो अपना लेके उसको चले गए थे और मैं आ गई थी ये पूजा करने के लिए, क्योंकि भगवान के लिए भी लेट हो रहा था हमारा। अभी लड्डू गोपाल सोए ही थे और उधर से फूल वूल बर्तन उर्तन हटा के मैं यहाँ आ गई थी सिंक में धोने के लिए, क्योंकि इस सिंक में ना दोस्तों, बेसिंक में हम लोग नहीं ब्रश करते हैं, नहीं वॉशरूम से आके हाथ वगैरह धोते हैं, सिर्फ इसमें हम पूजा के बर्तन वगैरह ऐसे ही धोते हैं और बाकी ऐसे ही नॉर्मल थोड़ा सा पानी लेते हैं, हाथ धोते हैं। बाकी खाना वगैरह खाने के बाद हम इसमें हाथ वगैरह नहीं धोते हैं। और हमारा जो काम होता है वह बाथरूम में होता है, या नहीं तो हम लोग खाना वगैरह खाने के बाद डायरेक्ट किचन में जाते हैं। और सुबह ही उठ के दोस्तों पहले मैं बेसिन को धोती हूँ, उसके बाद ही पूजा का सामान, यहाँ पूजा का बर्तन मैं धोती हूँ। और मैं यहाँ कैमरा सेट कर रही थी, फिर भी देखिए थोड़ा बहुत इधर उधर हो ही गया। मेरे को लगा ना कि अच्छा से सेट हो गया है, और कोई देख के बताने वाला भी नहीं था कि हाँ सेट हुआ है क्या। जैसे हमको समझ में आया वैसे मैंने सेट कर दिया था। तो चलिए मैं बर्तन को पूरा धो लेती हूँ, फिर मैं आप लोग से मिलती हूँ। और वहाँ से मैंने बर्तन वगैरह धो ली थी। फिर वहाँ बाल्टी में पानी लेके आके मैं भगवान जी को थोड़ा सा ऐसे ही धोने के लिए धो रही थी, क्योंकि भगवान को भी धोना ज़रूरी है। और मैं डेली धोती हूँ भगवान को, क्योंकि जब हम लोग डेली नहा रहे हैं तो भगवान को भी पोंछना ज़रूरी होता है। तो मैं भगवान को गंगा जल डाल के पानी में मैं भगवान को भी धो देती हूँ। फिर आप लोग ऐसे ब्लॉग पे बने रहिए दोस्तों, मैं ब्लॉग को करती हूँ कंटिन्यू। और दोस्तों हमारे यहाँ महाराज जी ने लड्डू गोपाल को उठा के, क्योंकि लाडू को स्कूल से छोड़ के आ गए थे, और लड्डू गोपाल को उठा के यही स्नान करा रहे थे, क्योंकि हम ऊपर भगवान जी को कर रहे थे पूजा। ये ज़्यादा अधिकतर लड्डू गोपाल को यही स्नान कराते हैं, और क्योंकि ऐसे जल्दी हो जाता है, नहीं तो मतलब भगवान जी के पास धूप बत्ती बार के फिर मैं उनको स्नान कराती हूँ। ऐसे उधर हम कर लेते हैं, इधर ये कर लेते हैं, पता नहीं चलता है। जल्दी 10 मिनट के काम 5 मिनट में हो जाता है, या 15 मिनट के काम 10 मिनट में हमारा सफल हो जाता है। तो मैं यहाँ भगवान जी को टीका वगैरह लगा रही थी, क्योंकि सबसे पहले भगवान जी को साफ़ सफाई करके गंगा जल छींट के मैं धूप बत्ती देती हूँ, क्योंकि दीप जलाना सबसे शुभ माना जाता है, इसलिए मैं पहले दीप को जलाती हूँ, उसके बाद जो भी आगे का प्रोसेस होता है उसको मैं करती हूँ। और आप लोग ऐसे ही ब्लॉग पे बने रहिएगा। अगर हमारा ब्लॉग दोस्तों आप लोग को अच्छा लगेगा ना, तो प्लीज़ वीडियो को, जो हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। जो हमारे चैनल पे नए होंगे ना, वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन घंटी बजा दीजिएगा, ताकि हम वीडियो डालें तो आपके पास नोटिफिकेशन चल जाए। और एक प्यारा सा कमेंट करिएगा, जय श्री राम या राधे राधे कमेंट में ज़रूर आप लोग लिखिएगा, और क्योंकि मेरे को भी अच्छा लगता है कमेंट आता है तो। और दोस्तों आप लोग वीडियो को लाइक नहीं करते हैं तो। और यहाँ हमारे महाराज जी ने लड्डू गोपाल को सजा दिए थे नहवा के उनको, और देखिए कितना अच्छे लग रहे थे। तो वही आप लोग को बता रहे हैं कि हमारे लड्डू गोपाल सज गए हैं, तैयार हो गए हैं। और इनके लिए दोस्तों मैं बेड भी बुक की थी ना, तो बहुत गंदा दे दिया था, अच्छा नहीं दिया था। और मैंने दूसरा बेड बुक की हूँ उनके लिए। ऐसे तो उनके लिए आया है मच्छरदानी में गदा ही साथ में दिया है। और वहाँ मैंने पूजा वगैरह कर ली हूँ, क्योंकि सब वीडियो को मैं कैप्चर नहीं कर पाई हूँ, वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाता है इसीलिए। और पूजा वूजा करके सूर्य भगवान को जल वगैरह दे के, और मैं यहाँ लड्डू गोपाल को भजन सुना रही थी, तो वही मैं ताली बजा बजा के अपना भजन गा रही थी। तो उस वीडियो को मैंने काट दी हूँ, नहीं कर पाई हूँ पूरा कैप्चर। और यहाँ दोस्तों पूजा करने के बाद टाइम हो गया था 1, और बाकी नाश्ता उश्ता तो हम कर लिए थे। लाडो आ गई थी हमारी स्कूल से पढ़ के, और समय कब बीत जाता है पता ही नहीं चलता है, क्योंकि क्या बताएं, अब बारिश तो छूटने के लिए नाम नहीं ले रहा है। और एक ही पे एक हमने कपड़ा डाली थी और मेरा सारा सूखा हुआ कपड़ा ना गीला हो गया। हम इधर आ गए, ये दोपहर का समय हो गया है दोस्तों, जो कि हो रहा है कितना बोले एक डेढ़ के आसपास में हो रहा था, 1:30 बज गया था। और मैंने जो भी हमारा कपड़ा सूखा हुआ था सारा कपड़ा हमारा गीला हो गया। और देखिए यहाँ भी मेरे से गलती हो गया है, जो कि मैं भी यहाँ कैमरा सेट की हूँ ना, तो थोड़ा मेरा चेहरा कट गया है, तो कोई नहीं, इसको इग्नोर करिएगा आप लोग। और देखिए दोपहर का समय, हम सो के भी उठ गए थे। सो के उठने के बाद कपड़ा वगैरह तो मैं ले के रख दी थी। दोस्तों खाना वगैरह खा के फिर मैं आप लोग से बताती हूँ कि खाना वाना खा के मैं सो जाती हूँ। उसके बाद ही जो काम होता है ना, मैं सारा काम को निपटाती हूँ। और सो के उठे देखे तो 4 बज गया था, और लाडो के पापा चले गए थे ड्यूटी 4 बजे, और मैं अपने काम में बिजी हो गई थी। जो भी यहाँ हमारा कपड़ा था ना, कपड़ा तो ज़्यादा हो गया था, 2 दिन के कपड़ा हो गया था, क्योंकि 2 दिन से हमारे तरफ बारिश हो रहा है और धूप नहीं उग रहा है, तो सूखेगा कहाँ से कपड़ा। ऐसे ही चारों तरफ मैंने फैला के रखा था कपड़ा, और यहाँ मैंने सारा कपड़ा को समेट दी थी। यहाँ जो साड़ी दिख रहा है दोस्तों, ये ने मैं पहनी थी जीतिया के दिन, तो इसी साड़ी को भी मैं रख रही थी, क्योंकि जिस दिन मैं तो वो की थी जीतिया, तो उस दिन बुधवार था, फिर अगले दिन गुरुवार, इसलिए मैं गुरुवार के दिन कपड़ा वगैरह नहीं धोती।
और देखिए दोस्तों शाम का समय हो गया है और समय होने को जा रहा होगा 4:30। और देखिए मैं यहाँ दाढ़ी जो मलाई रखी थी ना दूध के ऊपर वाला, तो उसी का मैंने यहाँ निकाल के रख ली हूँ घी बनाने के लिए। तो यहाँ मैंने बैठा दी हूँ कढ़ाई। तो चलिए मैं इसको अब डालती हूँ कढ़ाई में। तो थोड़ा सा ज़्यादा हो गया है, कोई नहीं, इसको मैं अच्छा से खोलने देती हूँ। और आप लोग ऐसे ही ब्लॉग पर बने रहिए। मैं बैठाती हूँ अब चाय। और देखिए दोस्तों हम यहाँ चाय बैठा दिए और यहाँ थोड़ा सा पानी गर्म कर रहे हैं, इसलिए क्योंकि ये घी का बर्तन है ना, तो फिर ऐसे सादा पानी से छूटेगा नहीं, तो मैं इसको इसलिए थोड़ा सा पानी को सुमसुम कर रही हूँ, मतलब हल्का गुनगुना पानी कर रही हूँ कि जल्दी से छूट जाएगा। तो चलिए आप लोग ऐसे ही ब्लॉग पे बने रहिए।
और दोस्तों मतलब घी को ना बहुत मतलब गैस को मीडियम क्या पूरा लो करके हमको घी को खराना पड़ता है, क्योंकि शुरू में तो हमने तेज़ कर दी थी, फिर लास्ट में हमने उसको कम कर दी थी। गुड मॉर्निंग दोस्तों, राम राम। ये है नेक्स्ट डे, जो कि आज है सैटरडे।
मैं आज का सुबह का ब्लॉग शूट की हूँ और मैंने टाइम हो रहा था सुबह में 6 बज रहा, नहीं 5:30 हो रहा था, तो मैंने झाड़ू वगैरह लगा ली थी। आज उठे थे मैंने 4:30 बजे के आसपास में, तो मैंने झाड़ू वगैरह लगा ली थी और बिस्तर को एक रूम में सीधा कर ली थी, एक रूम में सब कुछ सोया था तो मैंने नहीं उसको की थी। और मैं डायरेक्ट आ गई किचन में, जो कि मेरा दाल हो गया है। और दाल इसलिए मैं जल्दी बनाती हूँ ना क्योंकि लाडो के पापा दाल रोटी खा के सुबह में चले जाते हैं और सब्जी भी, तो आज तो दही है तो फिर भी मैंने दाल को बना दी हूँ। और वहाँ कढ़ाई में मैंने बना बैठा दी थी भुजिया, जो कि लड़का को जाना था स्कूल और लाडो नहीं गई है मेरी स्कूल, लाडो का सैटरडे का छुट्टी रहता है। और उसके लिए मैंने भुंजिया बैठा दी थी, आलू की भुंजिया। और थाली में ना बैंगन और बरबटी और आलू की सब्ज़ी मैंने काट के रख दी थी बनाने के लिए। और मैं इधर इंडक्शन पे क्या बोलते हैं दूध भी खोला ली थी, दूध का बर्तन मैंने बेसिन पे रख दी थी। वही बर्तन 2-4 था ना, तो मैंने बर्तन को धो लेती। काम मतलब खाना के साथ साथ जो भी 2-4 बर्तन होता है मैं उसको भी सफाई कर लेती हूँ, क्योंकि ऐसे एक ही पे एक ज़्यादा बर्तन हो जाएगा ना तो ज़्यादा मतलब घबराहट जैसी हो जाती है मेरे को, इसलिए मैं थोड़ा थोड़ा बर्तन निकालती जाती हूँ और धोते जाती हूँ। और उधर देखिए दोस्तों, मैंने इंडक्शन पे सब्जी की तैयारी कर रही थी और टाइम हो गया था 7:30 होने वाला था, फिर भी मैंने क्या बताया। और चाय बीच में बैठ के हम लोग चाय वगैरह पीने लगे ना, तो इसीलिए मैंने गैस को बंद कर दी थी। और भुंजिया भी हो ही गया था, फिर भी उसको थोड़ा सा सोना होने देते हैं, जो कि थोड़ा सा लग जाता है ना तो अच्छा लगता है भुंजिया कुरकुरे। और तो आप लोग ऐसे ही ब्लॉग पे बने रहिए, ब्लॉग को मैं ज़्यादा लंबा नहीं करती हूँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों, बाय बाय।